एपिसोड में adani enterprises स्टॉक को डिस्कस करेंगे कि टेक्निकली इस स्टॉक का क्या ट्रेंड दिख रहा है और रिसेंट के इस स्टॉक के क्या न्यूज़ दिख रहे हैं। तो एपिसोड में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। पहली एक खबर देखिए, जहां स्विस अथॉरिटी ने 311 मिलियन फंड जो है, 311 million dollar fund which is in our rupees देखेंगे तो लगभग लगभग 2500 करोड़ 2500 करोड़ अमाउंट फ्रीज कर दिया है। मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह के एलिगेशन जो है अगेन हिंडनबर्ग के द्वारा लगा, लेकिन इसको अडानी ग्रुप ने रिजेक्ट करा इस एलिगेशन को, कहा बेसलेस है और उनकी इसमें कुछ भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है और स्विस कोर्ट में कुछ भी ऐसा प्रोसीडिंग नहीं चल रहा है। इसको लेकर के ये एडिटोरियल है। दूसरी एडिटोरियल है कि टाइम्स के वर्ल्ड बेस्ट कंपनी लिस्ट 2024 में अडानी ग्रुप को भी फीचर करा गया है। तो ये दो न्यूज है जो एक पॉजिटिव और एक निगेटिव है। और निगेटिव न्यूज इसीलिए बहुत इंपैक्टफुल नहीं है क्योंकि सेम न्यूज को बाजार बार बार रिएक्ट नहीं करता है। ये तीसरी चौथी बार हिंडनबर्ग के द्वारा ये न्यूज स्प्रेड किया जा रहा है। इसके अलावा रिसेंट की डिलीवरी तो ठीक ठाक दिख रही है, लेकिन ट्रेंड थोड़ा मिसिंग है from last two year. Lower level से स्टॉक ने लगभग लगभग जो है हंड्रेड परसेंट क्या लगभग लगभग वन फोर्टी परसेंट तक के रिटर्न दिए लोअर लेवल से। लेकिन अगर दो साल के रिटर्न ऐसे इवेल्युएट किया जाए तो कंसोलिडेट निगेटिव ही दिख रहा है। न्यूज देखेंगे तो National Company Law Tribunal has approved the acquisition of Radius Estate and Developer by Bridgeport Realtors, subsidiary of Adani Group entity through Adani Good Homes through a scheme of amalgamation. तो एनसीएलटी के द्वारा काफ़ी सारे एक्विजिशन हैं और ये इस एक्विजिशन को लेकर के ही एक बड़ा अपडेट है। और इसके अलावा सभी कॉमनली खबर ही दिख रही है, वॉल्यूम काफ़ी नॉमिनल है। और यहाँ थोड़ा मैं चाहूँगा कि आप इस स्टॉक में सावधान बरतें क्योंकि लास्ट टाइम भी कुछ इसी प्रकार के कैंडल बने और यहाँ भी कुछ इसी प्रकार का कैंडल है। मिनिमम मिनिमम इस स्टॉक में हमको अगर लॉन्ग करना है तो मिनिमम 3170 के लेवल का ब्रेकआउट चाहिए। जब तक ये लेवल ब्रेकआउट नहीं होता है we need to be caution. और ये सपोर्ट लगभग लगभग 2400 के आसपास का सपोर्ट है।